हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप सबों की पढ़ाई? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। आपकी पढ़ाई में कंटिन्यूटी बनी हुई होगी, आप ढेर सारा प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे। लेकिन ध्यान दीजिए, आप जब भी कभी कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं तो वहाँ पे आप में से बहुत सारे बच्चों से छोटे-छोटे मिस्टेक्स होते रहते हैं, जिसके कारण आपका आंसर गलत हो जाता है। तो इस सेक्शन में आपके इस हडल से आपको इम्प्रूव करवाने के लिए, आपको बाहर निकालने के लिए, आपके इस सेक्शन को ठीक करने के लिए, सो that कि आपका एग्ज़ाम में सिलेक्शन हम लोग आसान तरीके से करवा सकें, आपके स्किल को और इम्प्रूव करवा सकें। कब? जब आप एग्ज़ाम में बैठ के पेपर को सॉल्व कर रहे होंगे। ठीक है, तो ऐसे ये जो आप लोग छोटी-छोटी गलतियां करते रहते हैं, इसको ठीक करवाने के लिए हम लोगों ने प्रैक्टिस सेशन शुरू किया है। ठीक है, प्रैक्टिस सेशन में प्रीवियस ईयर, अ, क्वेश्चंस होते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ-साथ कुछ मॉडल क्वेश्चन भी अलग-अलग डे में चलेंगे। ठीक है, तो इनके माध्यम से हम लोग आपको ये सिखाने का, समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि ये जो आप सबों से छोटी-छोटी गलतियां होती रहती हैं, इसको आप किस तरीके से इम्प्रूव करके अपना स्कोर बढ़ा सकते हैं और अपना सिलेक्शन करवा सकते हैं। ठीक है, तो हम आपसे साथ ही साथ ये भी आशा करते हैं कि आप सब लोग इसके पहले के हम सबों के प्रैक्टिस सेशन को ज़रूर से देखते आ रहे होंगे। तो चलिए आज बिना किसी डिले के हम लोग चलते हैं यहाँ से आगे अपने अगले प्रैक्टिस सेट की तरफ। तो आइए अगले प्रैक्टिस सेट को हम लोग शुरू करते हैं। देखिए आज हमारा ये दूसरा प्रैक्टिस सेट है। इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से भी हम आपको वही बताने का प्रयास करेंगे जैसा कि प्रैक्टिस सेट वन में कराते हैं। इस तरीके से हम लोग आपको एक्सप्लेन करके समझाने का, सिखाने का प्रयास करते हैं सो that कि आपकी गलतियां न हो। ठीक है, और आप आसान तरीके से एग्ज़ाम में जब भी कभी बैठेंगे तो ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें इंग्लिश का अपना ये फुल लेंथ टेस्ट होता है, फुल लेंथ टेस्ट होता है। इसमें इंग्लिश के 25 क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, जैसा कि हमने आपको प्रैक्टिस सेट वन में कराया था। तो जैसा कि अभी आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये जो क्वेश्चन है ये किसका क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन है हमारा क्लोज टेस्ट का। अब क्लोज टेस्ट पढ़ाते समय भी हमने आपको बताया था, प्रैक्टिस सेट वन में भी हमने आपको बताया था कि क्लोज टेस्ट का ये जो पांच क्वेश्चन आपके टीयर वन में दिखाई पड़ता है, इसमें एक से दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसको बिना पढ़े भी हम बना सकते हैं, जिसको बिना पढ़े भी हम बना सकते हैं। जैसे यदि इस क्लोज टेस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या आएगा हमें पता नहीं है, लेकिन यहाँ अगर एक नज़र हम डालें तो यहाँ पे हमें ये सीखने को मिलता है कि यहाँ आने या जाने से संबंधित कोई वर्ड आ सकता है, ठीक है। अब ज़रा आप आगे बढ़ते चलिए, यहाँ देखिए ये बेटर है, बेटर क्या है, एडजेक्टिव है, तो इसके बाद क्या आना चाहिए, यहाँ कोई ना कोई नाउन आना चाहिए, ठीक है। ये देखिए आर्टिकल, आर्टिकल के बाद क्या आएगा, तो कोई ना कोई नाउन आएगा, ठीक है। प्रीपोजिशन के पहले क्या आएगा, तो कोई ना कोई नाउन आएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए यहाँ पे क्या चाहिए, यहाँ भी ये क्या है, ऑफ क्या है, प्रीपोजिशन है, इसके बाद कोई ना कोई नाउन आएगा। अब देखिए कंजक्शन में हम लोगों ने पढ़ा था कि एंड क्या है भाई, तो एंड एक कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है। ये क्या करता है, दो समान, दो समान, अ, स्ट्रेंथ वाले शब्दों को जोड़ता है, ठीक है। दो समान पार्ट्स ऑफ स्पीच को जोड़ता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। दो सेम मीनिंग वाले वर्ड को जोड़ता है, ठीक है, जिनका टोन सेम हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए ये फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन क्या है, एक नेगेटिव वर्ड है, जाहिर सी बात है कि यहाँ जो आएगा वो भी नेगेटिव सेंस वाला वर्ड ही होगा, क्लियर। अब आप इसको उठा के बिना पढ़े सेंटेंस को बना सकते हैं, इसमें आपको कुछ भी दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे चलिए अभी हम आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिखाते चलिए क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। ये देखिए हार्डशिप क्या होता है भाई, कठिनाई, मुश्किल, डिस्टेंस, दूरी, ये कोई नेगेटिव वर्ड है नहीं। ट्रैवल मतलब यात्रा करना, ये भी कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है। डाउट, डाउट का मतलब होता है संदेह। अब इसमें संदेह की कहीं कोई बात नहीं है, संदेह और फ्रस्ट्रेशन नहीं होता है, कठिनाइयाँ और फ्रस्ट्रेशन मतलब मुसीबत और निराशा, ठीक है। ऐसा तो हम सीधा हार्डशिप उठा सकते हैं, हार्डशिप उठा के यहाँ डाल देंगे। देखिए एक क्वेश्चन हमारे बन गए। तो ये ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे ऐसे कॉन्सेप्ट होते हैं जिसका यदि आप यूज़ करें एग्जाम में तो आपका स्कोर बढ़ सकता है। ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश बहुत ज़्यादा वीक हो, जिनको क्लोज टेस्ट भारी लगता हो, नहीं बनता हो, ऐसे बच्चे भी ऐसे क्लोज टेस्ट में से एक दो क्वेश्चन तो आसानी से चुरा ही सकते हैं, ठीक है। और यदि आपकी इंग्लिश ठीक ठाक है, आप प्रैक्टिस करते आ रहे हैं, तो आप में से कई बच्चों के ये जो 5 क्वेश्चन हैं इसको बनाने में जितना टाइम आपका पहले से लगता था वो टाइम अब आपका रिड्यूस हो जाता है, ठीक है, ऐसे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को यूज़ करने से। तो चलते हैं हम लोग फर्स्ट पेज से और यहाँ से हम लोग बनाना शुरू करेंगे। बनाने के पहले हम आपको यहाँ पे बताते चले कि हम लोगों को और किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। देखिए इसमें सिर्फ फिल करने से और इसको बनाने से ही नहीं होता, इसके माध्यम से हम कई चीज़ों आपको यहाँ कई चीज़ों को यहाँ पे सिखाते चलेंगे।
जैसे यहाँ पे देखिए ये पेरेंट्स लिखा हुआ है, ये पेरेंट्स, पेरेंट्स सिंगुलर भी होता है, प्लूरल भी होता है। पेरेंट का एस हटा देंगे तो वो हो जाएगा सिंगुलर, एस लगा रहेगा तो वो होगा प्लूरल, ठीक है। अर्थात पेरेंट कैसा है, काउंटेबल नाउन है। दूसरी बात, पेरेंट में एस लगा हो अर्थात इसका मतलब होता है कि आपके दोनों पेरेंट मतलब आपके फादर और मदर दोनों की इसमें चर्चा हो रही है। पेरेंट का यदि एस हम लोग हटा देते हैं इसका मतलब कि आपके जो दो पेरेंट होते हैं फादर और मदर, उन दोनों में से किसी एक की बात हो रही है, ठीक है। दोनों में से कोई एक ही है, अब दोनों नहीं है। क्लियर, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट यहाँ देखिए ये कनाडा का देखिए सी क्या है, कैपिटल लेटर में लिखा हुआ, अर्थात कनाडा क्या है, प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल में होता है। इसके पहले ये देखिए ये लगा हुआ है प्रीपोजिशन टू। प्रीपोजिशन टू का यूज़ करते हैं हम लोग डेस्टिनेशन को बताने के लिए, कहीं आने कहीं जाने के लिए, जिस जगह का प्लेस का हम लोग यूज़ करते हैं उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं टू का। जैसे आप अगर यहाँ से दिल्ली जाने वाले हैं या जा रहे हैं या गए थे तो उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, यूज़ करेंगे टू का, ठीक है। नेक्स्ट ये देखिए ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ, ये 1990 क्या है, टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है, तो ईयर के साथ क्या लगाते हैं, प्रीपोजिशन इन का यूज़ करते हैं, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। इसको आप याद रखने का प्रयास करेंगे। इन ऑर्डर टू इसका यूज़ सभी जगहों पे इंग्लिश में देखने को मिलता है, चाहे कॉमन एरर हो, सेंटेंस इंप्रूवमेंट हो, फीलर्स हो, क्लोज टेस्ट हो, सभी जगहों पे ये देखने को मिलेगा। कई बार आप देखेंगे क्लोज टेस्ट के फीलर में एक ऑप्शन ऐसा दिया रहेगा। एस्केप का मतलब क्या होता है, बचना, ठीक है। ये क्या है, ये आर्टिकल, आर्टिकल के बाद क्या आएगा, तो कोई ना कोई नाउन आएगा, ठीक है। और यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर टू में जो फिल करना है उसके बाद ये क्या है, प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन के पहले क्या आता है, नाउन आता है, अर्थात यहाँ पे कोई ना कोई नाउन आएगा। अब देखिए एस्केप का मतलब क्या होता है, बच निकलना, भागना। तो आप बच के कहाँ जाइएगा, भाग के कहाँ जाइएगा, किस चीज़ से भागिएगा, कोई परेशानी होगी, मुसीबत होगी, जेल होगा, इस प्रकार के जगहों से हम लोग बचने का प्रयास करते हैं या बच के भाग जाते हैं, ठीक है। पनिशमेंट से बच के भागने का प्रयास करते हैं, मतलब यहाँ पे इसी तरीके का कोई वर्ड आएगा, ठीक है। ऑफ द चाइनीज़ गवर्नमेंट, मतलब चाइनीज़ गवर्नमेंट का कोई शोषण रहा होगा, उसका कोई आतंक रहा होगा, मुसीबत रहा होगा, उससे बच के भागे, तो बच के भागे आए या गए कहाँ पे भाई, तो कनाडा में, ठीक है। And to build a better, और क्या बनाए, तो एक बेहतर भविष्य, ठीक है। तो ये बेटर क्या है, एडजेक्टिव, एडजेक्टिव के बाद क्या आएगा, कोई ना कोई नाउन आएगा। ये देखिए ये प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के पहले भी क्या आएगा, कोई ना कोई नाउन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, इसको थोड़ा क्लीन करते चलें। यहाँ पे देखिए ये आफ्टर क्या है, आफ्टर है प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन के बाद ये क्या है, ये है वर्ब, लीजन क्या है, वर्ब है। तो सबसे पहले लीजन के साथ क्या यूज़ करते हैं हम लोग, प्रीपोजिशन टू का यूज़ करते हैं। इन सभी बातों को आप याद रखने का प्रयास कीजिएगा।
ठीक है, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं एग्ज़ाम में घूमते फिरते आपको नज़र आएंगी। ठीक है, अलग-अलग सेक्शंस में, कभी इस सेक्शन में, कभी किसी और सेक्शन में। अब ये देखिए, ये आफ्टर क्या था, प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन के बाद अगर कोई वर्ब आए तो उसको कौन से फॉर्म में रखते हैं, उस वर्ब को हम लोग रखते हैं फोर्थ फॉर्म में, अर्थात आईएनजी फॉर्म में। तो देखिए यहाँ पे आईएनजी फॉर्म का यूज़ किया गया है। ठीक है, there stories of dash and frustration. अब ये देखिए, ये एंड क्या है, तो ये है कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन। कंजक्शन तीन प्रकार के होते थे, याद कीजिए हमने आपको कंजक्शन में पढ़ाया था, कोऑर्डिनेटिंग, सबऑर्डिनेटिंग और कोरिलेटिव। ठीक है, कोरिलेटिव पेयर में होता है, जो सबऑर्डिनेटिंग होता है वो सिंगल वर्ड का भी होता है, पेयर में भी होता है, बट वो अपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाले वर्ड्स को, सेंटेंस को या क्लॉजेस को जोड़ता है। ठीक है, लेकिन ये जो एंड है, जो सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है, ये क्या करता है, सेम मीनिंग वाले वर्ड्स को, क्लॉजेस को या सेंटेंसेस को कनेक्ट करता है। ठीक है, अब यहाँ देखिए ये फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन कैसा वर्ड है, एक नेगेटिव वर्ड है, तो इसके पहले यहाँ जो वर्ड आएगा वो भी कैसा होगा, वो भी नेगेटिव मीनिंग वाला होना चाहिए। अब ये क्वेश्चन ऐसा है, ये जो क्वेश्चन नंबर फोर है, ये ऐसा है कि इसको ऐसे बच्चे भी बना सकते हैं जिनकी इंग्लिश एकदम से वीक हो। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसको आप बिना इस पैराग्राफ को पढ़े हुए भी, क्लोज टेस्ट के स्टोरी को बिना पढ़े हुए भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। बात समझ में आई। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। आई रियलाइज्ड, मतलब यहाँ पे ये है कि after listening to their stories of, मतलब इनके जो माता पिता थे, ये जो बच्चा है जो अपने पेरेंट के बारे में स्टोरी बता रहा है कि उनके जो पेरेंट थे वो कनाडा में चले गए होंगे। ठीक है, इन ऑर्डर टू एस्केप, किस लिए गए भाई, तो बचने के लिए। किस चीज़ से, तो ये जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है, चाइनीज़ गवर्नमेंट का जो शोषण रहा होगा, आतंक रहा होगा, क्रूरता रही होगी, ऐसे किसी समस्या से बचने के लिए। एंड टू बिल्ड, और उससे बच निकलेंगे और क्या करेंगे भाई, टू बिल्ड अ बेटर, मतलब यहाँ पे बढ़िया सा फ्यूचर, भविष्य अपना कुछ बनाएंगे। कहाँ पे, तो कनाडा में। देखिए यहाँ पे प्रेपोजिशन इनका यूज़ किया गया है। ठीक है, रहने का स्थान यदि हम लोग बताते हैं तो बड़े स्थानों के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं, प्रेपोजिशन इन का यूज़ करते हैं। छोटे प्लेसेस के साथ हम लोग प्रेपोजिशन एट का यूज़ करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े यहाँ से हम लोग तो कनाडा में चले गए। ठीक है, अपना बढ़िया फ्यूचर वगैरह बनाने के लिए। After listening to their stories, मतलब ये लड़का, ये जो बच्चा है, ये कह रहा है कि अपने माता पिता के स्टोरीज़ को सुनने के बाद, ध्यान से सुनने के बाद, ऑफ डैश एंड फ्रस्ट्रेशन, मतलब मुसीबत और परेशानी, इनका स्टोरी सुनने के बाद, अपने माता पिता का ये जो मुसीबत कष्ट से भरा हुआ जो स्टोरी था उनको सुनने के बाद, आई रियलाइज्ड, मैंने महसूस किया, how dash I was to be living in the country, कि मैं कितना अच्छा हूँ, कितना भाग्यशाली हूँ, कितना सौभाग्यशाली हूँ, इस प्रकार का वर्ड यहाँ पे आएगा।
ठीक है, I was to be living in the country, कि मैं उस देश में रह रहा हूँ। आई नाउ कॉल होम, यहाँ पे देखिए आप में से कुछ बच्चों को परेशानी हो सकती है ये कॉल होम देख के। आई का मतलब मैं, नाउ का मतलब अब, कॉल मतलब कहना, बुलाना, होम जिस देश को अब मैं, अभी मैं अपना घर कहता हूँ। ठीक है, व्हेन जब, the day came to return my homeland, जब वो एक समय आया, ऐसा जब समय आया जब मुझे अपने होमलैंड, होम कंट्री जाना पड़ा। कहाँ पे? चाइना में। ठीक है, इनका होमलैंड कहाँ था? वहीं था, China. I felt uncertain and nervous, जब मुझे वहाँ जाना पड़ा तो उस समय हमने कैसा महसूस किया? अनसर्टेन एंड नर्वस, मतलब चिंतित और परेशान अपने आप को महसूस किया। ठीक है, चलिए तो अब इसको ज़रा हम लोग फिल करना शुरू करते हैं। बोर्ड को क्लीन करते हैं और ऑप्शंस को हम लोग यहाँ से फिल करना शुरू करें। तो यहाँ देखिए आने जाने से संबंधित है, इन्वेड का मतलब होता है आक्रमण करना, इन्वेड मतलब आक्रमण करना, ये उसी का पास्ट टेंस है। तो यहाँ पे आक्रमण करने से संबंधित कोई वर्ड नहीं, कोई वर्ड नहीं है। इनफिल्ट्रेट मतलब होता है घुसपैठ करना। यहाँ पे देखिए कनाडा में घुसपैठ करने के लिए नहीं गए थे या घुसपैठ करके नहीं गए थे, क्योंकि इनके पेरेंट क्या थे? टेररिस्ट नहीं थे। ठीक है, यहाँ पे देखिए इनवाइट, इनवाइट मतलब बुलाना, तो यहाँ पे पेरेंट को बुलाया नहीं गया था। अगर पेरेंट को बुलाया गया होता, अगर पेरेंट को बुलाया गया होता तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन के पहले यहाँ पे कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब होता। ठीक है, तब यही हो जाता वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, ये पैसिव में चला जाता। और पेरेंट को अगर बुलाना हो तो वो कनाडा को थोड़ी बुलाएंगे, कनाडा को बुलाएंगे नहीं, किसी देश को इनवाइट नहीं किया जाता है। ठीक है, देश के राष्ट्राध्यक्षों को इनवाइट किया जाता है। ठीक है, तो ये इनवाइट होगा नहीं। अब एक ही ऑप्शन बचा हमारे पास, इमाइग्रेटेड। अब इमिग्रेटेड क्या होता है भाई? इमिग्रेटेड मतलब पलायन करके चले जाना एक जगह से दूसरे जगह। ठीक है, बात समझ में आई। मतलब इन लोगों ने कनाडा, चाइना को छोड़ के कनाडा में ये लोग चले गए। कौन? तो इस स्टोरी को सुनाने वाले बच्चों के पेरेंट। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, एस्केप। अब इसके बाद वर्ड ढूंढिए कि यहाँ पे क्या वर्ड आना चाहिए। तो किसी मुसीबत से बचने की बात हो रही है, डेमोक्रेसी चाइना में है नहीं, मोनार्की चाइना में है नहीं, तो डेमोक्रेसी से कोई बच के भागता नहीं, मोनार्की से बच के भागता नहीं, रिपब्लिक से बच के भागेगा नहीं। अब एक ही ऑप्शन है, नेगेटिव वर्ड क्या है? टिरनी। ठीक है, अब ये टिरनी क्या होता है भाई? तो आतंक, ठीक है, डर। तो ये होगा हमारा आंसर। इसका आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। ठीक, नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या था हमारा, question number three, to build a better, यहाँ पे बढ़िया सा कोई फ्यूचर बनाने के लिए, बिल्ड अ बेटर लिविंग होगा नहीं, बेटर इनकम होगा नहीं, बेटर लिवलीहुड या लाइफ, इन्हीं दोनों में से होगा। अब लिवलीहुड मतलब आजीविका, आजीविका की इसमें कहीं चर्चा नहीं की गई है। ये देखिए in country Canada, in Canada मतलब ये वहाँ पे रहने की बात हो रही है, रहने की बात हो रही है, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, लाइफ। ठीक है, इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, इसके लिए हम यूज़ करेंगे लाइफ, ताकि वहाँ पे हम रह के अपना बेहतर जीवन, बेहतर भविष्य बना सकें। ठीक है, इस उद्देश्य से ये लोग चले गए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चले तो फोर को देखिए, ये फ्रस्ट्रेशन था, हमें एक नेगेटिव वर्ड की ज़रूरत थी, ट्रेवल नेगेटिव वर्ड है नहीं, डिस्टेंस नेगेटिव वर्ड है नहीं। अब ये दो वर्ड हमारे पास बचे। डाउट का मतलब होता है संदेह, तो संदेह और फ्रस्ट्रेशन ये नहीं होता, शंका और निराशा नहीं होता, मुसीबत और बाधा ये होता है, हार्डशिप एंड फ्रस्ट्रेशन, मुसीबत एवं निराशा ये हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का अर्थात क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव, आई रियलाइज्ड, मैंने ये महसूस किया कि मैं कितना सौभाग्यशाली हूँ, मैं कितना अच्छा हूँ, कितना बढ़िया हूँ। इससे रिलेटेड वर्ड ढूंढिए। ये देखिए ये क्या बना है, ये क्या लिखा हुआ है भाई, तो ये लिखा हुआ है फोर वार्ड। फोर का मतलब होता है पहले, वार्न का मतलब होता है चेतावनी, वार्निंग होता है, बात समझ में आई। तो वार्न का मतलब चेतावनी देना, ठीक है। तो फोर वार्न मतलब पहले से चेतावनी दिया हुआ, पहले से सतर्क किया हुआ, ठीक है। तो ये ऐसा कुछ होगा नहीं। ये फॉर्चुनेट हो सकता है, सौभाग्यशाली। फॉरगिवन, फॉरगिव का मतलब होता है टू गिव अप, त्याग देना, छोड़ देना, तो त्यागा हुआ नहीं महसूस करना है। फॉरगेट का मतलब भूलना, फॉरगेट का ये थर्ड फॉर्म है, फॉरगॉटन भूला हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे अब एक ही ऑप्शन बचा हमारा, ऑप्शन नंबर सी। मैंने महसूस किया कि मैं कितना सौभाग्यशाली हूँ, कितना अच्छा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं अगले कुछ क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, तो अगला क्वेश्चन है हमारे ईडियम से। अब इस ईडियम में देखिए क्या लिखा हुआ है, आयरन विल. विल का मतलब क्या होता है, इच्छा। विल का मतलब क्या होता है, इच्छा। आयरन का मतलब लोहा। अब आयरन को किस चीज़ का सिंबल माना जाता है, आयरन किस चीज़ का सिंबल है, मजबूती का, ठीक है। तो आयरन विल मतलब मजबूत इरादा। क्या, मजबूत इरादा, ऐसा विल पावर, ऐसा आपका डिजायर जो कभी चेंज नहीं करे, उसको क्या कहेंगे, उसको कहते हैं आयरन विल. इससे रिलेटेड ऑप्शन देखिए, ये फेयर बार्गेन मतलब बढ़िया सा बार्गेनिंग, वाइड डिबेट, डिबेट का इससे कोई मतलब नहीं इसलिए कैंसिल, बार्गेन का कोई मतलब नहीं कैंसिल, इम्प्रैक्टिकेबल प्लान, प्लान का इससे कोई मतलब नहीं कैंसिल। ये है फर्म ओपिनियन, फर्म का मतलब मजबूत, ठीक है। नेक्स्ट एंथ्रल, ये एंथ्रल क्या होता है भाई, एंथ्रल होता है कैप्टिवेटिंग, ऐसा कोई भी चीज़ जिससे आपका या जिसकी तरफ आपका पूरा का पूरा ध्यान खींचा चला जाता है, या ऐसा कोई भी चीज़, कोई भी एक्टिविटी जो आपके पूरे अट्रैक्शन को खींच लेती है अपनी तरफ, ठीक है।
चलिए अब इससे क्या करना है, तो इसका सिनोनिम्स बनाना है, मतलब सेम मीनिंग वाले वर्ड हम लोगों को ढूंढने। फ्री मतलब मुक्त, ये डिसगस्ट उबाऊ, रिपेल आप समझते हैं जैसे मैग्नेट का सेम पोल हो, मैग्नेट का सेम पोल, दो मैग्नेट हो, दोनों का नॉर्थ पोल एक साथ लाएंगे तो क्या करता है, एक दूसरे को रिपेल कर देता है, ठीक है, ये वही है रिपेल या रिपल्सन। मेस्मेराइज, इसका मतलब होता है मंत्रमुग्ध कर देना, मंत्र मुग्ध कर देना मतलब पूरा का पूरा आपको अपनी तरफ आकर्षित कर लेना या पूरी तरीके से आपको आकर्षित कर लेना। अब यहाँ पे हम लोग को करना था सिनोनिम, तो इनका और इनका, अर्थात एंथ्रल का आंसर क्या बनेगा, ये बनेगा, इन दोनों का मीनिंग सेम, ठीक। नेक्स्ट आगे चलते हैं यहाँ से अगले कुछ क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है भाई, तो ये ओ डब्ल्यू एस का क्वेश्चन है। किसका, ओ डब्ल्यू एस का क्वेश्चन है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। अब देखिए सबसे पहले इसमें पन, पन का मतलब क्या होता है, मजाक। पन का मतलब क्या होता है, मजाक। डुअल मीनिंग वाले वर्ड का यूज़ करना, ठीक है, मजाक के लिए, ह्यूमर क्रिएट करने के लिए, ठीक है, ह्यूमरस सेंस में। <clears throat> इसका मीनिंग क्या होता है भाई, इसका मीनिंग होता है कि एक ऐसा समय जिसमें कोई काम नहीं होता, एक ऐसा समय जिसमें कोई काम नहीं होता, ठीक है, ऐसा समय जिसमें कोई काम नहीं होता, चाहे गवर्नमेंट का हो, पब्लिक का हो या किसी और का हो, ठीक है, या ऐसा समय जिसमें कोई काम बाधित रहता है, जिसमें उसका ग्रोथ नहीं हो पाता, ठीक है, हडल से भरा हुआ समय, मुसीबत से भरा हुआ समय। ये देखिए आप मैथ ज़रूर पढ़ते हैं, तो मैथ में आप पढ़ते हैं ज्योमेट्री, ज्योमेट्री में जाते हैं जहाँ आप फिगर पढ़ना शुरू करते हैं। सेप्ट का मीनिंग क्या होता है, सेवन। मेंसुरेशन में भी आपको पढ़ना होता है, हेक्सागन पेंटागन पढ़ते हैं आप, ठीक है। इन द सेम वे तो हेक्स का मतलब होता है सिक्स, सेप्ट का मतलब होता है सेवन, ठीक है। तो ये ऐसा चीज़ है। एनुअल का मतलब होता है एनुअली, साल में एक बार, तो सेवन ईयर्स पे एक बार होने वाला कोई भी घटना। ये देखिए क्वीन का मतलब होता है, ये क्वीन के का मतलब होता है, क्वीन के का मतलब क्या होता है, क्वीन के का मतलब होता है फाइव। क्या मीनिंग होता है, इसका मीनिंग होता है फाइव। तो ऐसा कोई भी एक्टिविटी जो फाइव इयर्स पे रिपीट करता है, पाँच साल में एक बार होता है, उसको कहते हैं क्विनक्वेनियल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है एंटोनिम्स का। किसका है, एंटोनिम्स का। ये देखिए क्या लिखा हुआ, क्रेस्ट फॉलन। क्रेस्ट मतलब शिखर, वहां से गिर गए नीचे। फॉल मतलब क्या होता है, गिरना। क्रेस्ट मतलब किसी चीज़ का शिखर, ठीक है। तो गिर गए, गिर गए मतलब कैसा आप महसूस करेंगे, शर्मिंदा महसूस करेंगे, ह्यूमिलिएटेड महसूस करेंगे, हारा हुआ महसूस करेंगे, दुखी महसूस करेंगे, अफसोस करेंगे, ठीक है। चलिए अब इससे क्या करना है, तो इसका उल्टा हम लोगों को ढूंढना है। ऑथेंटिक क्या होता है भाई, ऑथेंटिक संवैधानिक, आधिकारिक। एंटिक क्या होता है, एंटिक मतलब होता है पुराना, ठीक है।
ट्रायम्फेंट क्या होता है? जीत, जीत का जश्न, एनर्जेटिक, ठीक है। डिस्कॉर्डेंट क्या होता है? डिस्कॉर्डेंट का मतलब होता है सैड, दुखी, उदास, निराश। बात समझ में आई? तो अब इस बेसिस पे यदि हम सिनोनिम्स की बात करें तो ये दोनों सिनोनिम्स हो गए। अब हारा हुआ आदमी दुखी महसूस करेगा, लेस एनर्जेटिक महसूस करेगा, ठीक है, तो इसका अपोजिट क्या बनेगा? ट्रायम्फेंट, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं और कुछ नए क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी है हमारा ओ डब्ल्यू एस का, the state of living unmarried. ये कंवारा रहने की बात की जा रही है। किसकी बात की जा रही है? अनमैरिड रहने की बात की जा रही है, ठीक है। माने हम सब काम करेंगे लेकिन शादी नहीं करेंगे, लीगली सोशली हम किसी से शादी नहीं करेंगे। तो ऐसे शादी नहीं करने वाले पुरुष को हम लोग कहते हैं सेलिबेसी। क्या यूज़ करते हैं उसके लिए? मेल के लिए यूज़ करते हैं सेलिबेट, और सेलिबेट से बना सेलिबेसी, ठीक है। ये देखिए चैपरन क्या होता है भाई? चैपरन एक ऐसी उम्र दराज महिला होती है, एक ऐसी उम्र दराज महिला होती है जो अपने से कम उम्र के लड़कियों के साथ मार्केटिंग वगैरह करना पसंद करती है, आना जाना घूमना बातचीत करना पसंद करती है। तो इसका मतलब होता है उम्र दराज महिलाएं। क्या होता है? उम्र दराज महिलाएं, स्त्री। ये देखिए नियो गेमिस्ट, नियो का मीनिंग क्या होता है? नियो का मतलब होता है नया, गेम का मीनिंग होता है शादी। जैसे हम लोग लूडो क्रिकेट ये सब जो गेम खेलते हैं, तो अंग्रेजों के यहाँ शादी भी क्या है? एक गेम है, जब मन करे खेल लीजिए। और जब मन करे, जैसे हम लोग प्रैक्टिस सेट खेलते हैं, प्रैक्टिस मैच खेलते हैं ना क्रिकेट में, लूडो घर में खेलते हैं, ठीक है, जब फ्री आवर में बैठे हैं खेल रहे हैं, और जैसे ही कोई काम आ गया तुरंत से उसको बंद करके रख देते हैं। यही हाल होता है अंग्रेजों के यहाँ, जब मन करे शादी कीजिए, गेम खेलिए, और जब मन करे तब उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। नियो का मतलब होता है न्यू, नया, गेम का मतलब शादी, मतलब नया नया शादीशुदा जो कपल होगा या कोई भी ऐसा मेल या फीमेल जिसकी नई नई शादी हुई हो, उसको हम लोग कहते हैं नियोगेमिस्ट। क्या कहते हैं? नियोगेमिस्ट, ठीक है। या ऐसी नई नई शादी करने में जो बिलीफ रखता है, हमेशा नया शादी करते रहो, कुछ दिन उसके साथ रहो, फिर उसको चेंज करो पार्टनर को, फिर नया लो, नियोगेमिस्ट। नेक्स्ट इम्प्लोर का मतलब होता है, इम्प्लोर का मीनिंग होता है रिक्वेस्ट। इम्प्लोर का meaning to do request, to urge. तो इम्प्लोरर क्या हो गया? एक ऐसा व्यक्ति जो रिक्वेस्ट करता है। अब अनमैरिड से रिलेटेड एक ही ऑप्शन था हमारा, क्या था? सेलिबेसी। तो ये हो गया हमारा आंसर। ये देखिए ये डेरोगेटरी, डेरोगेटरी क्या होता है भाई? ह्यूमिलिएटिंग, अपमानजनक। कैसा होता है? अपमानजनक। डेरोगेटरी रिमार्क मतलब अपमानजनक टिप्पणी। ये कोलोकेशन है, आपके एग्जाम में आता है, इसको याद रखिएगा।
डेरोगेटरी कमेंट, डेरोगेटरी कमेंट, ठीक है, अपमानजनक टिप्पणी, ठीक है। डेप्रिसिएटिंग क्या होता है? डेप्रिसिएट का मतलब होता है अवमूल्यन होना, किसी चीज़ के प्राइस में कमी होना, ठीक है। जैसे डॉलर के मुकाबले रुपया जो है बार बार कमज़ोर होता जा रहा है, ठीक है, डॉलर स्ट्रांग हो रहा है, रुपया क्या हो रहा है, कमज़ोर हो रहा है, तो डिप्रिसिएट कर रहा है। इंट्रिकेट मतलब जटिल, इंट्रिकेट मतलब जटिल, मुसीबत से भरा हुआ, फुल ऑफ कॉम्प्लिकेशंस। नेक्स्ट आगे कॉम्प्लीमेंट्री मतलब प्रशंसा से भरा हुआ, कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है, पूरक, प्रशंसा से भरा हुआ। इंसल्टिंग क्या होता है, अपमानजनक। तो अब इसका करना क्या था, इसका करना था हम लोगों को एंटोनिम्स, ठीक है। तो ये देखिए, ये डेरोगेटरी अपमानजनक, उसका उल्टा क्या बनेगा, कॉम्प्लीमेंट्री, प्रशंसात्मक, प्रशंसा से भरा हुआ। नेक्स्ट आगे चलते हैं, यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या करना है, इस क्वेश्चन में क्या करना है ये हमको देखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ है। सीधी सी बात है कि अंडरलाइन किया हुआ या बोल्ड लेटर में लिखा हुआ जो भी पार्ट होता है वो सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट होता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब इस क्वेश्चन में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड है, ये जो डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड है, इस डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड के पहले क्या लगा हुआ है, दैट लगा हुआ है। इसकी चर्चा हमने आपके साथ प्रोनाउन टॉपिक में भी करी थी और फिर एडजेक्टिव में भी इसको हमने आपको बताया था। क्या बताए थे भाई, किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड के तुरंत पहले दैट का यूज़ नहीं हो सकता, और यदि कहीं किया गया हो तो आप सिंपली इसको रिमूव कर दीजिए, आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो केवल दैट को इसमें हटा देना है, बाकी कहीं कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, फिर भी यदि चेंज करना हो तो ये हाउ फार क्या है, इंटरोगेटिव वर्ड है। इंटरोगेटिव वर्ड के बाद ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। तो इस हेल्पिंग वर्ब को आप कहाँ प्लेस कर सकते हैं, हिज ऑफिस के बाद, यानी कि ये जो नाउन या प्रोनाउन होता है उसके बाद हम लोग हेल्पिंग वर्ब को प्लेस करते हैं, सो that कि आपका जो सेंटेंस है वो अफर्मेटिव हो, ठीक है। लेकिन यदि इसके तुरंत बाद आप यहाँ पे इस हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे तो सेंटेंस हो जाता है इंटरोगेटिव, जो गलत है। इसको हम लोगों ने नरेशन में भी पढ़ा था, डायरेक्ट इनडायरेक्ट में, ठीक है। जो इंटरोगेटिव वाला था डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव का, उसको इसी तरीके से हम लोग चेंज करके बनाते थे। तो बिना दैट वाला ऑप्शन देख लीजिए, ये देखिए दैट के साथ लिखा हुआ ये गलत हो गया, यहाँ पे दैट को then में कन्वर्ट कर दिया, ये गलत हो गया। और ये ऑप्शन जरा पढ़ के देखिए, how far his office was, तो ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया। नो सब्स्टिट्यूशन नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड के पहले से इसके पहले क्या लगा हुआ है, दैट ऑलरेडी लगा हुआ है, इसलिए ये हो ही नहीं सकता। नेक्स्ट, तो अब हमारा इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या फाइंड करना है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपको फाइंड करना है, मतलब वो वर्ड आपको यहाँ पे देखिए चार वर्ड आपको गिवन है, आपको वो वर्ड आप फाइंड करना है, उस वर्ड को आपको आंसर के रूप में सेलेक्ट करना है जिसका स्पेलिंग करेक्ट हो। तो कमे का स्पेलिंग ये होता है, सॉरी, तो ये हो गया कमे, ये होता है मोरेट, तो ये हो गया कमे मोरेट। यही बात हमने आपको पहले से बता रखी है, ठीक है। जो लोग नहीं जानते हैं वो अब इसको सीख ले। आप अपने प्रोनाउंसिएशन को वर्ड के स्पेलिंग के साथ टैली करवा दीजिए, ये मिस स्पेल को ठीक करने का द बेस्ट ऑप्शन होता है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े, इसमें क्या करना है तो करेक्ट पैसिव हमें ढूंढना है, मतलब दिया हुआ है एक्टिव। अब देखिए ये, ये टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और ये सेंटेंस के लास्ट में नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे इसका ऑब्जेक्ट गिवन नहीं है, ऑब्जेक्ट गिवन नहीं है, इसलिए इसका पैसिव बनाने के लिए हम लोग सोच ही नहीं सकते। ये इन्फिनेटिव में होता, ठीक है, यहाँ पे इसका ऑब्जेक्ट गिवन होता, हम लोग इसका पैसिव बनाते, बट ऐसा नहीं है तो इसका हम लोग यहाँ पे पैसिव बनाने की चर्चा ही नहीं करेंगे। अब ये देखिए एक्टिव पैसिव पढ़ाने के दौरान हमने आपको बताया था कि एक्टिव पैसिव के लिए आपको सबसे पहले फाइंड करने की ज़रूरत होती है किसको, मेन वर्ब को। ये हो गया हमारा मेन वर्ब, ये हो गया हमारा सब्जेक्ट, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब इसका हम लोग बनाएंगे एक्टिव से पैसिव। तो जब ऐसे बिलीव वाले वर्ब का हम लोग जब एक्टिव से पैसिव बनाते हैं, बनाते हैं इसका एक्टिव से पैसिव, तो इसमें देखिए हम लोग इज, एम, आर या वॉज वर जो भी इसका टेंस रहेगा उसके साथ बिलीव्ड टू बी का यूज़ करते हैं। इसका पैसिव इस तरीके से भी बनता है, ठीक है, बात समझ में आई। इट इज़ बिलीव्ड का यूज़ भी इसमें किया जाता है। अब फिलहाल देखिए इसमें ये हमारा मेन वर्ब, ये है सब्जेक्ट, ये है ऑब्जेक्ट। तो याद कीजिए हमने आपको बताया था यदि किसी भी एक्टिव वर्ब का, यदि किसी भी एक्टिव वर्ब का सब्जेक्ट या तो कोई कॉमन सब्जेक्ट हो या वी का यूज़ किया गया हो प्रोनाउन के रूप में या दे का यूज़ किया गया हो प्रोनाउन के रूप में, तो पैसिव में आप उसको लिख भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं, बोथ आर करेक्ट, ठीक है। चलिए तो अब आ जाइए, इसमें सबसे पहले हमें क्या चाहिए तो व्लादिमीर पुतिन। और ये देखिए ये जो बिलीव है ये क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात इसका टेंस क्या हो गया, प्रेजेंट इंडिफिनिट। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट का पैसिव कैसे बनाते हैं, is am are, is am are plus verb का थर्ड फॉर्म लगा के। आइए सिर्फ वर्ब को ढूंढें, देखिए इज एम आर है क्या, नहीं है। इज एम आर है क्या, नहीं है, कैंसिल। इज एम आर है क्या, नहीं है, कैंसिल। यहाँ देखिए इज एम आर मिला, हाँ मिला, और ये वर्ब का थर्ड फॉर्म मिला, मिला, ठीक है। तो ये देखिए ये व्लादिमीर पुतिन साहब हो गए और यहाँ पे इज बिलीव्ड का यूज़ कर लिया गया, ठीक है। और यहाँ पे दे का यूज इस सेंटेंस में नहीं किया गया, रिमेनिंग पार्ट जैसा था वैसा है। अर्थात इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, तो ऑप्शन नंबर डी बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए ये क्या है भाई, तो ये ईडियम है और इसका आंसर हम लोगों को करना है। ये देखिए घोस्ट का मतलब क्या होता है, भूत। घोस्ट का मतलब क्या होता है, भूत। ये क्या है, गिव अप। गिव अप का मतलब क्या होता है, छोड़ देना। अब जरा सोचिए कि रात के अंधेरे में, रात के अंधेरे में भूत का नाम लिया जाए या उस तरीके का जो आप हॉरर सॉरो वगैरह देखते हैं उसमें जो एक्टिविटी आपको दिखाई जाती है उस प्रकार का कुछ भी आपको साउंड सुनाई पड़े, ठीक है, विशेष रूप से बच्चों की बात कर लें तो बच्चे डरते हैं कि नहीं? बिल्कुल डर जाते हैं, ठीक है। तो जब बच्चे डरते हैं, किससे डरते हैं? घोस्ट से। और डर त्याग देना मतलब आप अपने आप को उसी के समान बना लीजिए। डर कब निकलेगा? जब आप खुद मर जाएंगे, या डर से, भूत के डर से कई बच्चे का क्या होगा, तो वो बेहोश हो जाएंगे या मर भी सकते हैं, ठीक है। तो गिव अप घोस्ट माने घोस्ट का जो भय है, जो फियर होता है, उसको त्याग देना, छोड़ देना। ये जीते जी कभी निकलने वाला नहीं है। कब निकलेगा? जब आप मर जाते हैं, ठीक है। तो गिव अप घोस्ट का मीनिंग होता है टू डाई, मरना। गिव अप का मीनिंग क्या होता है? गिव अप घोस्ट का मीनिंग क्या होता है? मरना। रिलेटेड ऑप्शन ढूंढ लीजिए। देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो हम सीधा आंसर करेंगे और यहाँ से आगे निकलते चलेंगे। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ें कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए इसमें आपको क्या फाइंड करना है, तो यहाँ पे आपको इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड फाइंड करना है। अर्थात इस क्वेश्चन नंबर 16 में आपको चार वर्ड्स गिवन है, आपको उस वर्ड को सेलेक्ट करना है अपने आंसर के रूप में जिसका स्पेलिंग क्या हो, गलत हो, जिसका स्पेलिंग क्या हो, गलत हो, ठीक है। ये देखिए पडल, पहला ही वर्ड आपको दिखाई दे रहा है पडल। पडल का करेक्ट स्पेलिंग होता है P U double D L E. Puddle का मीनिंग होता है कि कीचड़ से भरा हुआ पानी या डर्टी वाटर जिसमें मिट्टी वगैरह मिला हुआ हो, ठीक है। पिजन का मतलब कबूतर आप जानते हैं। पिलियन क्या होता है भाई? तो पीछे वाली सीट पे बैठने वाला व्यक्ति या पिछला सीट, बैक सीट, ठीक है। मोटरसाइकिल वगैरह पे जनरली दो लोग बैठते हैं, टू व्हीलर पे दो लोग बैठते हैं, तो पीछे वाले जो सीट है या उस पर जो बैठने वाला व्यक्ति है उसको भी कहते हैं हम लोग पिलियन। फाइन, पाइनियर क्या होता है? अग्रदूत, ठीक है, लीडर, जो किसी चीज़ को लीड करके दिखाता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले, यहाँ पे क्या करना है, तो यहाँ पे हम लोग को फाइंड करना है करेक्ट एक्टिव फॉर्म, मतलब जो सेंटेंस गिवन है, जो क्वेश्चन हमारा गिवन है वो किसमें है, पैसिव में है। यहाँ देखिए मॉडल वर्ब है, इसके साथ है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। देखिए हैज़ है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, अर्थात ये कहाँ चला गया, पैसिव में, ठीक है। अब इसका एक्टिव बनाना होगा तो हम क्या यूज़ करेंगे, हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म। चलिए सीधा हम लोग इस पॉइंट पे चलते हैं और यही बात हमने आपको वॉइस पढ़ाते समय वॉइस के पांचों लेक्चर में बताया था, ठीक है। तो आइए इस टेक्निक का यूज़ करें और फटाफट हम लोग आंसर करते चले। देखिए इसमें शुड है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। शुड है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, है, तो ये हो सकता है हमारा आंसर। इसमें देखिए शुड है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। इसमें देखिए शुड है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, शुड और हैव तो है बट यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दे दे, दे दिया गया है।
और हैव का कोई भी फॉर्म हो, हम आपको बार बार बता चुके हैं, have, had, had, having, has, अर्थात हैव का जो पांच फॉर्म होता है उसमें से कोई भी फॉर्म हो, कहीं भी हो, उसके तुरंत बाद यदि कोई मेन वर्ब आए तो उस मेन वर्ब को हम लोग कहाँ रखते हैं, हम लोग रखते हैं वर्ब के थर्ड फॉर्म में, इसलिए ये सेंटेंस पहले ही इनकरेक्ट है। तो बचा हुआ जो ऑप्शन रहा वो क्या हो गया, वो हो गया हमारा आंसर। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए हम लोगों को रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन दिखाई दे रहा है और जैसा हमने आपको रीअरेंजमेंट पढ़ाते समय बताया था उस टेक्निक का यदि आप यूज़ करते हैं तो आपको प्रॉपर नाउन एक ही सेंटेंस में दिखाई दे रहा है। ये देखिए <clears throat> ये वाला, जाहिर सी बात है कि हमारा फर्स्ट सेंटेंस किससे शुरू होगा, क्यू से। तो अब जरा आप ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन नंबर बी और डी ये दो ऐसे ऑप्शन हैं जिनकी शुरुआत क्यू से हो रही है। इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा, रिमेनिंग दोनों ऑप्शन क्या हो गए, कैंसिल हो गए। अब चूंकि दो ऑप्शन शुरू हो रहे हैं क्यू से, इसलिए अब हमें डिसाइड करना होगा कि क्यू के बाद हम एस को रखें या क्यू के बाद हम आर पी को रखें। क्यू के बाद एस को रखना है या क्यू के बाद पी को रखना है, ये हम लोगों को अब चेक करना होगा। ठीक है, चलिए चेक करें हम लोग क्यू के बाद। <clears throat> यहाँ पे देखिए इंट्रोड्यूस, ठीक है, इंट्रोड्यूस के बाद यदि हम एस को रखते हैं तो यहाँ पे जो नाउन यूज हो रहा है इसके पहले क्या लगा हुआ है, आर्टिकल एन का यूज़ किया गया है। क्यू के बाद यदि हम पी को रखते हैं तो इस नाउन के पहले यहाँ पे आर्टिकल द का यूज़ किया गया है। और आर्टिकल के बारे में इतनी जानकारी तो हम लोगों को होती ही है। क्या होती है भाई, किसी को यदि फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया जाता है, किसी की चर्चा, किसी भी व्यक्ति या वस्तु की चर्चा यदि कहीं पर भी पहली बार की जाती है तो वो अननोन माना जाता है और तब उसके साथ हम लोग यूज़ करते हैं आर्टिकल ए या एन। ठीक है, लेकिन उसी नाउन की चर्चा जब दोबारा की जाती है तो हम लोग यूज़ करते हैं आर्टिकल द। ठीक है, जैसे जब मैं छुट्टी से या छुट्टी के बाद जब मैं अपने घर लौटा तो मुझे एक लेटर मिला, आई गॉट अ लेटर। ठीक है, the letter was from, the letter was from my father. Letter कहाँ से था, तो वो लेटर मेरे पिताजी के यहाँ से आया था, पापा ने भेजा था। दूसरी बार जब उसी लेटर की चर्चा हो रही है तो उसके पहले देखिए हम लोग यूज़ करें आर्टिकल द, लेकिन पहली बार जब लेटर की चर्चा हुई तो उसके पहले लगा आर्टिकल ए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पे देखिए ये इंट्रोड्यूस करने की बात हो रही है, इंट्रोड्यूस करने की बात हो रही है, तो बिना कुछ पढ़े लिखे हम सबसे पहले इसके आधार पर ये तय कर लेते हैं कि ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस होगा। अब इसमें यहाँ देखिए इंट्रोड्यूस लगा हुआ है तो इंट्रोड्यूस के बाद आर्टिकल द नहीं, हम एन वाले का यूज़ करेंगे, अर्थात हमारा आंसर क्या होना चाहिए, क्यू एस। तो क्यू एस वाला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, तो ये सब ऐसी छोटी-छोटी बातें जिसको सीख के हम लोग आसानी से अपना स्कोर इंग्लिश में बढ़ा सकते हैं। और बिना इंग्लिश का सिलेक्शन तो होना ही नहीं है।
आप चाहे मैथ में, रीजनिंग में, जीएस में कितना भी जोर लगा ले, बच्चे जोर लगाते भी वही हैं। सबसे ज़्यादा बच्चों का मेहनत का जो सेक्शन है वो होता है मैथ, फिर दूसरे नंबर पे या तो जीएस जाता है या रीजनिंग, ठीक है। और इंग्लिश को बच्चे क्या करते हैं तो सबसे लास्ट में प्रेफर करते हैं, ठीक है। बच्चों का जो प्रेफरेंस है उसमें पहले नंबर पे आता है मैथ। मैथ और इंग्लिश के बिना एसएससी में सिलेक्शन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। और इंग्लिश को बच्चे सीरियसली कब लेते हैं तो जब आपका टीयर वन में, जैसे अभी आप सीजीएल का पेपर देंगे, सीजीएल पेपर वन में टीयर वन में जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, टीयर टू का जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, दो सौ क्वेश्चन का जो सेट होगा उसमें आपको वन एटी, वन नाइन्टी मार्क्स चाहिए। तो एक सौ पचहत्तर से लेके एक सौ नब्बे से पंचानवे तक जब आपका इंग्लिश में स्कोर आता है तभी आपका फाइनली सिलेक्शन हो पाता है। और जब आप दो सौ क्वेश्चन का सेट लगाना शुरू करते हैं तो वहाँ पे आपको पता चलना शुरू होता है कि ये तो हमारा हो नहीं रहा है, ठीक है। तो इन सभी को बैलेंस में लेके चलना सीखिए, सारे सब्जेक्ट को टीयर वन टीयर टू दोनों ही एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों के स्ट्रेटेजी बनाइए और सही तरीके से अप्रोच लीजिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें क्या करना है हम लोगों को, सिनोनिम्स हम लोगों को ढूंढना है। रिटेन, रिटेन का मतलब क्या होता है, धारण करना, बनाए रखना। डिस्ट्रॉय मतलब बर्बाद करना, कन्वे मतलब किसी को कन्विंस करना, कम्युनिकेट करना, समझाना। गेन का मतलब लाभ होना, फ़ायदा होना। मेंटेन तो सेम मीनिंग करना था तो ये क्या हो गया, मेंटेन बनाए रखना। अगला क्वेश्चन इसमें देखिए सिंस फॉर लगा हुआ है, सिंस फॉर के साथ क्या लगा हुआ है, टाइम इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ है। जाहिर सी बात है कि या तो ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का सेंटेंस होगा या तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का सेंटेंस होगा। आइए ऑप्शन ढूंढ लीजिए, तो इसमें सारे ऑप्शन है प्रेजेंट वाले, ये फ्यूचर कैंसिल हो गया, यहाँ स्टील का यूज होगा नहीं क्योंकि स्टील का यूज करते हैं हम लोग प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, कैंसिल। इस एम आर के साथ लिविंग लगाएंगे तो सिर्फ और सिर्फ ये रहेगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस, जो गलत है हैज़ है बिन के साथ लगा दें, ये हो गया परफेक्ट कंटिन्यूअस, हमारा ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए हम लोगों को ढूंढना है वो सेक्शन जिसमें ग्रामेटिकल एरर है, जिसमें ग्रामर की गलती है। यहाँ पे देखिए नॉलेज इन नहीं होता, नॉलेज इन समथिंग नहीं होता, नॉलेज ऑफ समथिंग होता है, नॉलेज ऑफ। तो यहाँ पे प्रीपोजिशन ऑफ का यूज होना चाहिए था, गिवन है इन, अर्थात यहाँ पे गलती हो गई है, यही बनेगा हमारा एरर वाला सेक्शन ये। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा और आगे चेक कर लें, ओवर में ये सारी चीज़ें सही है, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े, इस सेंटेंस का बिना मीनिंग जाने समझे भी हम लोग ऐसे क्वेश्चन को बनाते हैं और आपके आंसर कंफर्म सही बनेंगे। अब ये देखिए, ये बड़ा अच्छा सा रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है, पी क्यू आर एस का, पैरासिम्बल्स का, ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है भाई? अब जरा देखिए, इसमें आपको कोई भी प्रॉपर नाउन नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है, क्योंकि कुछ भी इसमें कोई भी जो नाउन इसमें गिवन है वो कैपिटल लेटर से शुरू नहीं हो रहा है। अब आपको समस्या होगी, यहाँ जरा ऑप्शन पढ़ के देखिए तो पी क्यू आर एस मतलब चारों ही लेटर से शुरू हो रहे हैं। अब आपको यहाँ पे समस्या ये होगी कि आप में से कुछ बच्चों को लगेगा हो सकता है ये पहला हो या हो सकता है ये पहला हो। देखिए, हमने आपको पहले से बता रखा है, जब हमने आपको रीअरेंजमेंट पढ़ाया था तब भी हमने आपको बताया था, कभी-कभी ऐसा होता है, ऐसा सिचुएशन आपको देखने को मिलेगा कि फर्स्ट सेंटेंस आपको ढूंढने में कठिनाई होगी, मुसीबत होगी, बाधा होगी, तो आप लास्ट वाला पकड़ लीजिए। लास्ट वाला पकड़ने में भी यदि आपको दिक्कत होती है तो बीच वाला पकड़ लीजिए। जैसे इस क्वेश्चन में भी देखिए, आप इसको बिना पढ़े बिना समझे आसानी से बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे? हालांकि ये 2020 में आपके सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पे जरा देखिए, ये आपको प्रूफ दिखाई दिया। प्रूफ के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं? दैट। हिंदी मीडियम में पढ़ते थे साबित करें कि, क्या पढ़ते थे? साबित करें कि, प्रूव दैट. इंग्लिश मीडियम में उसी को पढ़ते थे प्रूव दैट, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, प्रूव के बाद क्या आएगा? दैट. मतलब क्लियर है कि क्यू आएगा और क्यू के बाद क्या लिखेंगे? आर लिखेंगे। अब क्यू आर से रिलेटेड आप ऑप्शन जरा ढूंढिए, देखिए यहाँ पे क्यू आर, यहाँ क्यू आर है क्या? नहीं है। क्यू आर है क्या? नहीं है। क्यू आर है क्या? नहीं है। यहाँ पे क्यू आर नहीं, यहाँ आर क्यू आ गया, ठीक है। जाहिर सी बात है कि क्यू आर के बेसिस पे हमारा आंसर क्या बनेगा? एक ही ऑप्शन है, सीधा क्लिक कीजिए, आगे बढ़िए। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि बिना इसको पढ़े हुए भी, बिना सेंटेंसेस को पढ़े हुए, इसको रीअरेंज किए हुए हम छोटे-छोटे टेक्निक का यूज़ करके अपने क्वेश्चन को सही कर पा लेते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो ये सारी चीज़ें आपके अंदर भी डेवलप करेगी, बस प्रैक्टिस करते रहिए। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में क्या देखने को मिल रहा है, woman standing in that corner, मतलब वो महिला जो उस कोने में खड़ी है, is a woman in plain red sari, ठीक है। तो किसी डिफरेंट महिला के बारे में बात की जा रही है, तो किसी भी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के बारे में चर्चा करनी हो तो उसके पहले हम लोग यूज़ करते हैं आर्टिकल द का। तो यहाँ पे देखिए कुछ करना नहीं था, यहाँ सीधा आर्टिकल द को उठाना है और वहाँ पे पुट कर देना है, हमारा आंसर बन जाता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चले। अगले क्वेश्चन में देखें हम लोगों को क्या करना है।
The man whom I thought was a friend of mine, वो व्यक्ति जिसे मैं अपना दोस्त समझता था, ठीक है, जिसे मैं अपना दोस्त सोचता था, समझता था, मानता था। Cheated me of the three thousand rupees, ऐसा नहीं होगा, चीटेड माई थ्री थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ पे इस ऑफ के प्रेपोजिशन की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? आंसर बन जाएगा ये वाला सेक्शन, ऑप्शन नंबर सी, जिसमें ये मी के साथ ऑफ का यूज़ किया गया, ठीक है। सिंपली हम क्या करेंगे, मी ऑफ दोनों को हटा देंगे, यहाँ पे लगा देंगे माई थ्री थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, उसने मेरे तीन हज़ार रुपये चीट कर लिए हैं। चलते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, the camera I bought recently is not convenient. अब ज़रा ध्यान दीजिए, आप जब भी कभी कोई भी रिसेंट टाइम में चीज़ खरीदते हैं, जैसे हम लोग मोबाइल यूज़ करते हैं, तो चार साल पुराना मोबाइल तो आप रिसेंट टाइम में ख़रीदेंगे नहीं। आप जब भी ख़रीदेंगे अपडेटेड चीज़ों को ख़रीदेंगे, और जो भी आप अपडेटेड चीज़ें ख़रीदेंगे, जो भी नई आपकी ख़रीदारी होगी वो आपके फ़ायदे के लिए होगी, आपके टाइम के अकॉर्डिंग, आपके नीड के अकॉर्डिंग, वो कन्वीनियंट होगा, स्मूथ होगा। हाँ या ना, बात समझ में आ रही है? तो जो रिसेंट टाइम में कैमरा ख़रीदा गया था वो कन्वीनियंट नहीं है, ये कहना गलत है, ये कहना बिल्कुल एब्सर्ड लग रहा है। तो कैसा होना चाहिए? स्मूथ होना चाहिए, कन्वीनियंट होना चाहिए, कंफर्टेबल होना चाहिए, ठीक है, यूजर फ्रेंडली होना चाहिए। अब इससे रिलेटेड आप वर्ड ढूंढिए। हार्ड टू यूज, उसको यूज़ करना बड़ा कठिन है, गलत। अगर यूज़ करना कठिन होता तो आप खरीदते ही नहीं, इसलिए ये कैंसिल। डिफ़िकल्ट टू यूज़, दोनों का मीनिंग एक ही है। ईजी टू यूज़, यूज़ करना आसान है, हाँ ये होगा। नो इम्प्रूवमेंट पहले से कैंसिल है क्योंकि ये वाला पार्ट ऑलरेडी इनकरेक्ट है। तो अब इस सिचुएशन में हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, बात समझ में आई। तो आज के अपने इस प्रैक्टिस सेशन को हम लोग यहीं पे फिनिश करते हैं, समाप्त करते हैं, स्टॉप करते हैं। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो सेशन में, अगले प्रैक्टिस सेट को लेकर के। तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।